हलू नमिश्कार आप सभी का स्वागत है कोकिंग चैनल पैन्टू प्लेट में आज हम बनाने वाले हैं जन्माश्मी की पावन परव पर दो अलग तरीके की बनने वाली पंजीरी तो आज हम बनाने वाले हैं लड्डू गोपाल के लिए आटा पंजीरी और धनिया पंजीरी तो चलिए सबसे पहले बनाना शुरू करते हैं आटा पंजीरी लड्डू गोपाल को पंजीरी की बोग बहुत ही जादा पसंद है कड़ाई में 4 टेबल स्पून घी डालेंगे आज को यहाँ पे हमें धीमा और मद्यम के बीच में रखना है जैसे ही घी गरम हो जाएगा इसमें हम एक कब गेहूं का आटा डाल कर इससे सुनेरी होने तक भून लेना है तो आटा यहाँ पे सुनेरी हो चुका है अब इससे हम प्लेट पर निकाल लेंगे यहाँ पे जब पंजीरी गुन-गुनी गरम होगी इसमें हम आधा टी स्पून इलाइची पावडर डाल की मिला लेंगे जितना आटा है उतनी ही मात्रा में हम शक्कर लेंगे यानि कि एक कप शक्कर लेना है हमें अब इसमें दो बड़े चमच मिश्री डाल देंगी लंबे कटवे बादाम काजू घी में भुनावा किश्मिश घी में भुनावा मखाने इसे हमने बारिक तोड़ लिया है यहाँ पर मेवा मिश्टान आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हो यहाँ पर काजू बड़ाम को आप घी में भी भून सकते हो अब सभी चीजों को अच्छे से हम मिला लेंगे और आखरी में जो बहुत ही महत पकुण होता है वो है तुलसी के पत्ते तो हम यहाँ पर तुलसी के पत्ते डाल देंगे तो जन्माश्मी में बनने वाली आटे की पंजेरी तयार हो चुकी है अब हम यहाँ पर बनाने वाले हैं धनिया की पंजेरी कड़ाई में हम 2 चमच घी डाल लेंगे और आज को हमें यहां पे धीमा और मध्यम की बीच में रखना है एक कब दरदरा कुटा उवा धनिया का पवडर डाल देंगे और हमें यहां पे ब्राउन होने तक इसे भूनना है तो धनिया यहाँ पर ब्राउन हो चुका है अब इसमें हम दो चुटकी भर राइची पाउडर डाल देंगी और कुछ एक मिट तक हम इसे चला लेना है तो देखिए यह तयार हो चुका है अब हम यह करने वाले हैं कि इसे कटोरी में निकाल लेंगी और थंडा होने रख देंगे अब कड़ाई में फिर से दो टेबल स्पून घी डालेंगे आज यहाँ पर धीमा और मद्यम के बीच में रखना है अब एक कप मखाने डाल देंगे और इसे हमें भून लेना है और भूनने के बाद इसे हम प्लेट पर निकाल लेंगे और जैसे ही गौन फूल जाएगा अच्छे से हम इसे प्लेट पर निकाल लेंगे अब फिर से एक टेबल स्पून घी डाल देंगे कड़ाई में और यहाँ पर आज हमें दीमा और मद्यम के बीच में ही रखना है हमने यहाँ पर एक अप काजू बदाम लिया है तो यह डाल देंगे हम साथ ही साथ में इसमें एक टेबल स्पून खस-खस डाल के अच्छे से मिला लेना है और सुनारी होने तक हम इसे भूनना है और सुनारी होने के बाद हम इसे प्लेट पर निकाल लेंगे सब चीजों को हम थंडा होने रख देंगे जैसे ही von चीज़ें थंडी हो चाहेगी हम mixer जार में डालके इसे दरदरा पीस लेंगे धनिया पाउडर है यहां पर थंडा हो चुक है इसमें आफ हम एक कप शकर का पाउडर डाल देंगे हमने धन्या पौडर एक कप लिया है तो एक कप हम शक्र लेने वाले हैं तो इसे हम मिला लेंगे अच्छे से शक्र मिलाने के बाद इसमें जो दरदरा पिसवा मेवा मिश्टान है वो डाल देंगे और अच्छे समय से मिला लेना है और आखरी में हम तुलसी के पत्ते डाल देंगे बिना तुलसी के पत्तों के पंजीरी अधूरी है तो मैं उमीद करती हूँ जन्माश्ट मी में बनने वाली दो अलग प्रकार की पंजीरी का प्रसाद आपको पसंद आया होगा जन्माश्मी में लड़ो गोपाल को ये पंजीरी का भोग जरूर चड़ाईएगा शुक्रिया धन्यवाद हमेशा की तरह आज का दिन भी आपका लाप करी रहे